हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से GDC eTUTOR के मेडिसिन सीरीज में। आज हम बात करने वाले हैं क्लोबेनेट जीएम क्रीम के बारे में। जी हाँ, एक ऐसी क्रीम जो कि स्किन पे दाद, खाद, खुजली, फोड़े, फुंसी, मुहासे, साथ ही साथ जितने भी फंगल इंफेक्शन के साथ साथ जो भी बैक्टीरियल इंफेक्शन होते हैं उसको ट्रीट करने का काम करती है। तो आज हम देखेंगे क्लोबेनेट जीएम क्रीम के अंदर मेन कंटेंट क्या मिला होगा, इसका उपयोग क्या है, इसके काम करने का तरीका क्या होता है, इसका लगाने का क्या तरीका, इसका साइड इफेक्ट, इसका प्रिकॉशन, मतलब इस क्रीम की हम संपूर्ण जानकारी देने वाले हैं। पूरे वीडियो में बने रहिएगा ताकि कोई भी इंफॉर्मेशन मिस ना होने पाए। जी हाँ, क्लोबेनेट जीएम क्रीम के अंदर जो हमारा मेन कंटेंट होगा टोटल तीन एपीआई मिले होंगे। सबसे पहले है मिकोनाजोल जो कि 2% वेट बाई वेट के अमाउंट में इस क्रीम में मिला होगा। अगला है क्लोबेटासोल जो कि 0.05% वेट बाई वेट, और लास्ट है जेंटामाइसिन जो कि 0.1% वेट बाई वेट के अमाउंट में इस क्लोबेनेट जीएम क्रीम के अंदर मिला होगा। इंड स्विफ्ट लेबोरेटरीज के द्वारा बनाया जाता है। 30 डिग्री के बिलो स्टोर करते हैं और 10 ग्राम के एक ट्यूब की कीमत लगभग 70 से 76 के आसपास होती है। डियर, बात करेंगे यूजेस की। जी हाँ, स्किन पे जो भी बैक्टीरिया के द्वारा या फंगाई के द्वारा जो भी इंफेक्शन हो गए, चाहे वो दाद हो गया, खाद हो गया, खुजली हो रही है, चाहे आपका जो फोड़ा हो गया, फुंसी हो गया, या जो इचिंग हो गया, रेडनेस हो गया, इन सारी समस्याओं को दूर करने के लिए क्लोबेनेट जीएम का बहुत ही ज्यादा इस्तेमाल किया जाता है। डियर, बात करेंगे इसके मैकेनिज्म ऑफ एक्शन, काम कैसे करता है। देखिए, टोटल इसमें तीन कंटेंट मिले होंगे, सबका अलग अलग रोल होता है। सबसे पहले बात करेंगे मिकोनाजोल। मिकोनाजोल एक एंटी फंगल मेडिसिन है। जी हाँ, यह फंगाई के सेल वॉल को इनहिबिट कर देती है। जब फंगस का सेल वॉल ही नहीं बनेगा तो फंगस अल्टीमेटली उसका ग्रोथ नहीं होगा और किल हो जाएगा, और जो भी फंगल इंफेक्शन है स्किन पे वो भी हमारा सही हो जाएगा। जेंटामाइसिन एक तरह से एंटीबायोटिक एजेंट है। जी हाँ, एंटीबायोटिक मेडिसिन है, यानी कि ये बैक्टीरिया के ग्रोथ को इनहिबिट कर देगा, यानी कि जो बैक्टीरिया के द्वारा इंफेक्शन हो रहा था वो भी ठीक हो गया, फंगस वाला इंफेक्शन भी हमारा ठीक हो गया। अब हम बात करेंगे क्लोबेटासोल। क्लोबेटासोल एक तरह से स्टेरॉइड मेडिसिन होती है जो कि स्किन के जो हमारा प्रोस्टाग्लैंडिन हमारा केमिकल मैसेंजर निकलता है, जिसके कारण स्किन रेड होती थी, स्किन सॉलो होती थी, स्किन इची होती थी, उसी प्रोस्टाग्लैंडिन को ब्लॉक कर देगा, रिड्यूस कर देगा, रोक देगा, जिससे जो स्किन रेड हो रहा था, सॉलो हो रहा था, इची हो रहा था, वो होना बंद हो जाएगा। मतलब इन तीनों कंटेंट का अलग-अलग रोल के द्वारा जो भी इंफेक्शन हुआ वो हमारा ट्रीट हो गया। बात करेंगे इसके डोजेस की, तो मेनली इसका डोज आपके डॉक्टर के हिसाब से होना चाहिए। जो भी अफेक्टेड एरिया है उसको पहले क्लीन कर लें, ड्राई कर लें, उसके बाद ही इसे अप्लाई करें। साथ ही साथ इसके प्रिकॉशन की बात करें तो जितना भी रिकमेंडेड डोज है उससे ज्यादा कभी ना लगाएं, बच्चों की पहुंच से दूर कर रखें, और ये स्किन के बाहरी एक्सटर्नल यूज के लिए ही होती है, इंटरनली इसको यूज ना करें। बात करेंगे कुछ कॉमन साइड इफेक्ट की, तो इस क्रीम को ज्यादा लगाने से आपके स्किन पे बर्निंग सेंसेशन देखने को मिल सकता है, इचिंग या खुजली हो सकती है, क्रैक्स पड़ सकते हैं स्किन पे, स्किन पे रेडनेस हो सकता है, ड्राइनेस हो सकता है और इरिटेशन कॉज हो सकता है। सो डियर स्टूडेंट, ये था आपका क्लोबेनेट जीएम क्रीम। जी हाँ, एक ऐसी क्रीम जो कि दाद, खाद, खुजली, फोड़े, फुंसी, मुहासे, मतलब स्किन पे जो भी फंगल इंफेक्शन, साथ ही साथ जो भी बैक्टीरियल इंफेक्शन होते हैं उसको दूर करने के लिए बहुत ही ज्यादा इस्तेमाल की जाती है। इस क्रीम की जानकारी कैसी लगी, अगली मेडिसिन, अगली क्रीम, अगली दवाई किसके बारे में बताएं, उसे भी कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। इसी तरीके से और मेडिसिन की जानकारी चाहिए तो प्लेलिस्ट को भी जरूर विजिट कीजिए। चलिए मिलते हैं किसी अगले वीडियो में किसी अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए thank you so much, all the very best.